जय माता दी दोस्तों, Jadui Totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे शारदीय नवरात्र साल 2022 में कब शुरू होंगे और कब समाप्त होंगे और कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि किस दिन कौन सी देवी की पूजा की जाएगी और अष्टमी, नवमी और दसवीं तिथि कब पड़ेगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Jadui Totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर नवमी तिथि तक शारदीय नवरात्र चलते हैं। नौ दिनों तक चलने वाले इस पर्व में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है और दसवीं के दिन दशहरा मनाया जाता है। इन नौ दिनों में देवी भक्त माँ दुर्गा के उपवास रखते हैं, पूजा पाठ करके मंत्रों का जाप करते हैं। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि Navratri के नौ दिनों तक देवी की पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और दुख दर्द दूर होते हैं। Navratri के पहले दिन कलश स्थापना की जाती है। दोस्तों, कलश स्थापना हमेशा शुभ मुहूर्त में ही करनी चाहिए। कलश स्थापना के लिए आप ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा का चुनाव करें। आप सबसे पहले पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। फिर एक लकड़ी की चौकी रखें और उस पर लाल रंग का वस्त्र बिछाएं और माँ दुर्गा की फोटो या मूर्ति स्थापित कर दें। अब आप मिट्टी के बर्तन में पवित्र मिट्टी रखें और जौ के बीज बो दें। इसके अलावा आप एक मिट्टी के कलश में गंगा जल भरें और शुद्ध जल भरने के बाद उसमें अक्षत, सुपारी, सिक्का, लौंग और दूर्वा डालें। कलश के मुख में मौली अवश्य बांध दें और कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बना दें। अब आप एक नारियल में लाल चुनरी लपेटकर कलावे से बांधकर कलश में आम के पत्ते लगाकर उसके ऊपर नारियल को रख दें। अब जौ वाले बर्तन के ऊपर कलश स्थापित कर दें और माँ दुर्गा के दाईं तरफ कलश की स्थापना करें। कलश स्थापना करने के बाद आप विधिवत नौ दिनों तक माँ दुर्गा की पूजा और आरती करें। माँ दुर्गा की आरती सुबह शाम अवश्य करें और भोग भी लगाएं और अष्टमी या नवमी तिथि में हवन करके कन्या पूजन अवश्य करें। इसके बाद ही अपने व्रत का पारण करें। तो चलिए जानते हैं साल 2022 में शारदीय नवरात्र कब शुरू होंगे और कब समाप्त होंगे। तो आपको बता दें कि शारदीय नवरात्र की शुरुआत 26 september 2022 दिन सोमवार को हो रही है और Navratri की समाप्ति 4 अक्टूबर 2022 दिन मंगलवार को होगी। और प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 26 september 2022 की प्रातःकाल तीन बजकर तेईस मिनट पर हो जाएगी और प्रतिपदा तिथि की समाप्ति 27 september 2022 की प्रातःकाल तीन बजकर आठ मिनट पर होगी।
और कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। और इस दिन अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। चलिए अब जानते हैं कि शारदीय नवरात्र के नौ दिनों में किस दिन कौन सी देवी की पूजा की जाएगी। तो दोस्तों 26 सितंबर 2022 दिन सोमवार को प्रतिपदा तिथि रहेगी। इस दिन घट स्थापना के साथ साथ मां शैलपुत्री की पूजा की जाएगी। और 27 सितंबर 2022 दिन मंगलवार को द्वितीय तिथि रहेगी। इस दिन आप मां ब्रह्मचारिणी की पूजा करें। 28 सितंबर 2022 दिन बुधवार को तृतीया तिथि रहेगी। इस दिन मां चंद्रघंटा की पूजा की जाएगी। 29 सितंबर 2022 दिन गुरुवार को चतुर्थी तिथि में मां कुष्मांडा की पूजा करें। 30 सितंबर 2022 दिन शुक्रवार को पंचमी तिथि रहेगी और इस दिन मां स्कंद माता की पूजा की जाएगी। 1 अक्टूबर 2022 दिन शनिवार को षष्ठी तिथि रहेगी। इस दिन आप मां कात्यायनी की पूजा करें। 2 अक्टूबर 2022 दिन रविवार को सप्तमी तिथि रहेगी। इस दिन मां कालरात्रि की पूजा होगी। 3 अक्टूबर 2022 दिन सोमवार को अष्टमी तिथि रहेगी। इस दिन मां महागौरी की पूजा के साथ साथ दुर्गा अष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। 4 अक्टूबर 2022 दिन मंगलवार को नवमी तिथि रहेगी। इस दिन मां सिद्धिदात्री की पूजा की जाएगी और साथ ही हवन और कन्या पूजन का आयोजन किया जाएगा। और 5 अक्टूबर 2022 दिन बुधवार को दसवीं तिथि रहेगी। इस दिन Navratri व्रत का पारण किया जाएगा। साथ ही दुर्गा विसर्जन और विजयादशमी का पर्व भी मनाया जाएगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।